थोड़ा देखिए एक बात हम बताए यहां पर सब दुद्वान लोग बैठे हुए मनीशी लेकिन ज्ञान को जगाना पड़ता है हमारे हनुमान जी जितना कोई ग्यानी नहीं है महराज अतुलित बल्धामम हे मसेला भदेहम दनुजबन ग्रिसानुम ग्यानी नाम ग्रगण्यम ग्यानियों में अग्रगणी हैं और बलसाली भी है इतने बले बड़े ग्यानी को भी जगाना पड़ रहा है कि कहाई रीच पति सुन हनुमाना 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 काजुपसाधि रहो बलवाहना पवन तनय बल पवन समाना ना सिंहनाद करिगे हनुमाना भीया जब रिच्पती ने कहा नहीं हनुमान जी से कि रामकाज ली ने आपका उतार हुआ है आपका उतार कैसे क्यों हुआ है रामकाज करने के लिए तब हनुमान जी क्या कर रहे हैं सिंहनाद करिगे जोर से गर्जना किया पवन तनय बल पवन समाना एकतम अपना विशाल रूप ले लिया और लंका को चल रहे हैं विचार करिये जही गीरी चरन देई हनु मंता इतना ताकत हो गई इनके अंदर तो जब आप सब को जगाया जाएगा महराज तो आपके भी अंदर वो सब्यान उतने ही ताकत से भरा जाएगा कथा तो सब जानते हैं महराज लेकिन महराज भरती पर पड़े हुए है और अंदर से धीरे धीरे देखी एक बात बताएं जब कोई जो एक चोट लगती है तो इतने जल्दी पीड़ा नहीं होती महराज तो धीरे धीरे हो रहा है और जब जब महराज ने कई केई को राजा देख रहे हैं तब ये कही सब्द कह रहे हैं कि देवी ये का माग रही हो तो मैया कहती है सुमंद जी को बुलाया जाए और सुमंद जी आते हैं और सुमंद को आदेश देती है मा कई कई किया नहुरा मही बेगी बुलाई और समाचार तब पूछ हुआई सुमंद से कहती है कि आप बाद में समाचार सब पूछना कि वे महराज जी की इस्थिति क्यों हुई है पहले काम करो राम जी को लेके आ जाओ तुछले सुमंद राम रूख जानी और लखी को चाल की भीक छुरानी और जैसे भगवान राम जी आते हैं पिता जी को उन्धा पड़ा मुर्चित पड़ा देखा ने तो उनका सर अपने गोद में ले लिया कि हे पिता स्री हुआ है क्या जै हो वैसे तो मैं राधिश्याम नहीं गाता हूँ देखे हमारे परमफुज्याचारी स्री बड़े भाई का आदेश था कि आप राधिश्याम को लेके चलिए तो हम दो चार लाइन जरूर बोलेंगे कि हे पिता स्री हुआ है क्या क्यों तुम को मुर्चा आई है या किसी रोग ने खेरा है या तो यी भी पिता चाहिए तो मंत्री मंत्री माता माता ये ऐसे क्यों अकूल आए है क्या मुझसे कुछ अपराध हुआ जो पिता सिरी रिशाए राम बार बार पिता जी को बुलाते हैं और मैया से ही प्रस्न कर रहे हैं ध्यान दीजियेगा महराज कि तुम बार बार हो सोच रहे है किस दुख ने इन्हें दबाया है मा कही कह रही है अव ये सका कारण बत लाने को मैंने ही तुमें बुलाया कही कहती है महराज इसलिए हमने बुलाया है राम बुलते मैया क्यों बुलती बेटा इसलिए कि कुछ ध्यान तुम है तुम कोईन का अत्यधिक प्रीत और ममता है ये हो बस उसी मोह के चकर में इनकी हुई ये लवत आए अधिया बेटा मैंने दो बर्दान मागा था और ये आज का नहीं बहुत पहले की बात है है हम गोड कथाओं में नहीं जाएंगे क्योंकि गोड कथाओं में जाएंगे तो बहुत भी लंब होगा महराथ मैं यह कहती है बेटा कि दो बचन देने का बचन मुझे अवधेश्वर ने दाला था जब हुआ समय तब माग लिया जो कुछ मुझे चाहिए राम जी कहते हैं जैसे जिस तरज में मैया ने सवाल जबाब किया उसी तरज में मेरे राम जी भी मैया से बित्ती करते हैं कि पड़ भागी वह पेटा है राम चरित्मानस से ही बोलते हैं लेकिन हमारे परमपूज्य आचायर श्री का आदेश हुआ बड़े भाई साथ का आप राम लठा में राधी शाम गाईएगा जिरूर तो आज हम भगवान हनुमन तलाल के चाड़ों में समर्पित कर रहे हैं माता यदि यही आज्या दें तो जिन्द की पभीत रहा मादी इस लाइन पर महराज अगर आप सबको कथा और यह तर्ज अच्छी लग रही हो तो मेरे साथ भी गाईए और दोनों हाथ उठाईए कि वह बड़ भागी बेटा है जो पितु माता या आज्या कारी है इतने आज्या कारी हैं यहाँ पे आउ माता यदि यही आज्या दें तो जिन्द की पभीत रहा हमारी राम जी हमारे कहते हैं तुलसी बाबा की कलम से कि सुनू जननी सोई सुत बड़ भागी सुन जननी सोई से बड़ भागी यह पी तुमा तुच रन या नुरागी मैया इससे बड़ा सो भाग्य हमारा और क्या है हम तो बड़ भागी है कि हमें मा और पिता का आज्या का पालन करने को मिल रहा है आज कल के बच्चे होते तो क्या करते महराज कल जुग अपना रंग दिखा देता कि हाई रे कल जुग रंग देखा एसी अरे हाई रे कल जुग रंग देखा एसी घर घर के चल नवाज कि मात्यी महगा खुन सस्ता है कि घर का भेती भेत बताया और रावने कमरनवा हो गई ला होता है न यही कथा है त्रेता की लेकिन आज भी वैसे वैसे भी भी सनबैशे हैं लेकिन आज की युग क्या कह रहा है कि पहले तहे जा पाद में तुलहिन पहले तहे जा पाद में तुलहिन अज महघा सजनवा हो गई ला हयात पादा सजनवा हो गया अजमा का सजनवा हो गया पात में तुलहिन पहल तहे जाए पात में तुलहिन अजमा का सजनवा हो गया